Hello students, welcome back GAJANAND ACADEMY YouTube channel. Myself randeepsingh और हम डिस्कस कर रहे हैं आपका एग्जाम्पल नंबर 8 चैप्टर नंबर 4 में Quadratic Equation। तो आपको पता होगा इसी चैप्टर में काफी सारा पोर्शन यहाँ पे रिड्यूस हो गया है। तो हमने जो NEW NCERT 2023-24 उसके अकॉर्डिंग सारे लेक्चर डिजाइन करें तो आपको कहीं दिक्कत नहीं आने वाली। आपकी अगर ओल्ड बुक है तो उसमें आप टिक मार्क कर लो कि कौन से कौन से जो हम एग्जाम्पल पर आ रहे हैं, या फिर जो एनसीईआरटी में क्वेश्चन एक्सरसाइज चल रही है वो वही है आपकी NEW NCERT में। तो जो रिड्यूस हो गया, कट हो गया, वो नहीं पढ़ना आपको, केवल जो न्यू है 2023-24 वही पढ़ना है। क्लियर है? देखो एग्जाम्पल नंबर 8 क्या कह रहा है। A pole has to erected at a, uh, point of boundary of circular park। ठीक है, डायग्राम बनाते हैं। जैसे कि एक ये एक सर्कल है, एक सर्कुलर पार्क है, एक pole has to erected at a bound point on the boundary of a circle. Circle की जो बाउंड्री है ना, वहां पर मैंने एक पोल खड़ा कर दिया है। ठीक है सर, कर दिया खड़ा। क्या करना है? सर्कुलर पार्क की जो डायमीटर है वो कितना है, एक सेकेंड, सर्कुलर पार्क का जो डायमीटर है ना वो कितना है, 13 मीटर है। ये डायमीटर, ये डायमीटर है। अब आपने क्लास नाइन्थ में प्रॉपर्टी पढ़ी होगी, I hope पढ़ा ही होगा, कि अगर एक सर्कल के अंदर एक डायमीटर से लाइन जाती है तो उस डायमीटर के दोनों एंड से अपन सर्कल की बाउंड्री पर जहां भी मीट करते हैं तो 90 डिग्री होता है। ये एक प्रॉपर्टी है आपके पास। ठीक है, हाफ द सर्कल है ना, हाफ सर्कल के ऊपर अगर कोई भी ट्रायंगल लाई कर रहा है ना, उसके डायमीटर के, डायमीटर से उसकी एक साइड जा रही है, तो उसका जो सेंटर होगा, मतलब जो डायमीटर के सामने वाली साइड होगी वो 90 डिग्री होगा। अब क्या बोल रहा है, in such a way that the difference of its distance from two diametric opposite point A and B on the boundary 7 metre. उनका जो डिफरेंस है वो कितना है, 7 मीटर है। ठीक है सर, अब मेरी बात सुनना, ध्यान से सुनना। इन दोनों का डिफरेंस, इन दोनों पॉइंट का, इन दोनों पोल का या इस पोल का और इसका डिस्टेंस का डिफरेंस 7 मीटर कब होगा? क्या कहा है देखो, a pole has to be erected at a point of boundary of circular circular park of diameter 13 metre. एक सर्कुलर पार्क है और उसका डायमीटर जो है 13 मीटर है। In such a way that the difference of its distance from two diametrical opposite fix gate, ये जो डायमेट्रिकल ऑपोजिट गेट है ना, इसके फिक्स पॉइंट है ए और बी ऑन द बाउंड्री। इन दोनों पॉइंट से जो इस पोल से एंड कर रहा है पॉइंट, उस दोनों का डिस्टेंस कितना है, 7 मीटर है। यानी कि इसका और इसका डिस्टेंस का डिफरेंस कितना है, 7 है। तो लेट करना पड़ेगा सबसे पहले आपको। डिफरेंस कैसे होगा, लेट करो, लेट इसको मान लो आप, वो मान लो, चलो इसको let O B equals to मैं मान रहा हूं एक्स मीटर। अब मुझे बताओ ए ओ कितना निकलेगा सर, एक्स प्लस 7 मीटर निकलेगा। अब बताओ कैसे, इन दोनों का माइनस करो, x plus seven minus x करो। देखो इन दोनों का डिफरेंस 7 आ रहा है कि हाँ सर आ रहा है, ये तो बताना भाई आपको, ये तो बताना था। A pole has to be erected, एक पोल खड़ा करना है at a point on the boundary, circular park की बाउंड्री पे, जिसका डायमीटर 13 मीटर है, और किस तरीके से, in such a way that the difference of its distance, इस पोल का डिस्टेंस जो है, इस पोल के लिए जो डिफरेंस है of its distance from.
Two diametrical opposite gate, इसके जो टू डायमेट्रिकल ऑपोजिट गेट है ए और बी से बाउंड्री के, उनका डिफरेंस क्या है, सेवन मीटर है, यानी कि यहाँ और यहाँ इन दोनों का डिस्टेंस कितना है, डिफरेंस कितना है, सेवन। तो डिफरेंस सेवन कब आएगा, जब यहाँ मैं कुछ मानूं यहाँ मैं कुछ मानूं, तो यहाँ अगर एक्स मान लिया तो ये एक्स प्लस सेवन मानना पड़ेगा, तभी तो उनका डिफरेंस करने में सेवन आएगा। ठीक है sir, is it possible to do so, ऐसा करना पॉसिबल है क्या, ये आपको बताना है। At what distance from the two gate should be pole be erected, ठीक है, तो इनके गेट से, दोनों गेट से जो पोल का जो डिस्टेंस है ना वो भी आपको बताना है। तो पहले तो ये पॉसिबल है या नहीं ये पता करना पड़ेगा, तो करो पता, कैसे पता करोगे? In right triangle A O B by Pythagoras theorem, PT, PT बोले तो पाइथागोरस थ्योरम। पाइथागोरस थ्योरम की तरह आपको पता है ए बी जो है ना, ए बी का जो स्क्वायर है वो किसके बराबर है, A O square plus B O square, ये हाइपोटेनस है भाई, तो ये थर्टीन का स्क्वायर किसके बराबर हो गया, ओ बी यानी एक्स का square plus x plus seven का स्क्वायर। अब आगे सॉल्व करो, थर्टीन का कितना होगा सर, वन सिक्सटी नाइन होगा, x square, A plus B का होल स्क्वायर क्या होगा सर, ए स्क्वायर होगा, टू ए बी होगा प्लस सेवन होल स्क्वायर होगा, और क्या होगा, और क्या होगा सर, ये एक्स स्क्वायर होगा, ये एक्स स्क्वायर होगा, ये फोर्टीन एक्स होगा, ये फोर्टी नाइन होगा। ठीक है भाई, वन सिक्सटी नाइन को यहाँ लिया हुआ आप, एक्स स्क्वायर एक्स स्क्वायर कितना हो गया सर, टू एक्स स्क्वायर, ये फोर्टीन एक्स हो गया। वन सिक्सटी नाइन को यहाँ लेके आऊंगा मैं तो प्लस का फोर्टी नाइन माइनस का one sixty nine equals to zero, two x square plus fourteen x, one sixty nine में जाएगा कितना हो जाएगा, वन ट्वेंटी बचेगा माइनस का। ऐसा क्वेश्चन हमने पहले भी किया आई थिंक। टू कॉमन ले लेते हैं, x square plus seven x minus sixty equals to zero. अब मेरे पास फाइनली ये इक्वेशन बच गई है सॉल्व करने के लिए, बात खत्म। Is it possible to do, ऐसा करना पॉसिबल है या नहीं, पहले तो ये पता करना है। तो इसके लिए आप इसका डायरेक्टली डिस्क्रिमिनेंट निकालो, डी, क्या निकाल लो, डी। ठीक है भाई निकालो, डी निकालूंगा तो देखो डी निकालने के लिए पहले एबीसी निकालना पड़ेगा। इसको कंपेयर करो, एक्स स्क्वायर कोएफिशिएंट होता है वो ए होता है, तो ए इक्वल्स वन है, बी इक्वल्स एक्स का कोएफिशिएंट सेवन और सी होता है माइनस सिक्सटी। तो डी निकाल के दिखाओ, B square minus four A C, B का वैल्यू है seven square minus four, A का वैल्यू है, सी का वैल्यू है माइनस सिक्सटी, सेवन सेवन ज़ा forty nine minus minus plus sixty और फोर कितना हो जाएगा आपके, सॉरी मल्टीप्लाई करना है, सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फोर, टू फोर्टी, सही है ना। अब ये नाइन, ये एट और ये टू एट्टी नाइन, ये डी का वैल्यू। ऑब्वियसली बात है ये पॉजिटिव ग्रेटर देन जीरो है, यानी कि पॉजिटिव है, तो ये पॉसिबल है। Yes it is, is it possible to do, yes is it possible.
Yes it is possible to do so. क्यों? क्योंकि ये पॉजिटिव आ गया, अगर ये नेगेटिव आ जाता तो हम मना कर देते। अब इफ यस तो डिस्टेंस निकालो। तो अब आपको यहाँ पर जैसे कि हमने मिडिल टर्म स्प्लिटिंग देखा था, आपने जो है फैक्टर थ्योरम भी पढ़ा होगा क्लास नाइन्थ के अंदर, ये सब टॉपिक्स भी आपने देख रखे होंगे। लेकिन अब एक न्यू मेथड आ गया है, क्वाड्रेटिक फॉर्मूले से आप डायरेक्टली एक्स का वैल्यू निकाल सकते हो। कैसे देखो, इक्वेशन क्या है आपका, x square plus seven x minus sixty equals to zero. Formula है x equals to minus b plus minus, मैं डायरेक्टली डी लिख दूं क्योंकि डी क्या है मेरे पास, b square minus four a c है, ठीक है, अपॉन में टू ए, रखो वैल्यू। अब यहाँ देखो आप, ए का वैल्यू वन है, बी का वैल्यू सेवन है और सी का वैल्यू माइनस सिक्सटी है। बी का वैल्यू कितना है सर, सेवन है, प्लस माइनस डी का वैल्यू कितना सर, टू एट्टी नाइन था, ठीक है सर। आगे देखो कितना हो जाएगा टू और ए का वैल्यू कितना है वन, टू एटी नाइन कितना होता है, किसका होता है सर, सेवनटीन का होता है, अपॉन में two, minus seven plus minus seven seventeen. तो क्या करना है देखो इस कंडीशन में आपको, इस तरीके के क्वेश्चन में दो रूट होते हैं हमारे पास, ठीक है सर। तो एक बार तो x equals to minus seven plus seventeen upon two ले लेना, और एक बार x equals to minus seven minus seventeen upon two ले लेना। यहाँ लोगे सेवनटीन में से सेवन गया तो ten by two five time हो जाएगा, और यहाँ देखोगे तो माइनस का सेवनटीन थ्री ट्वेंटी और ट्वेंटी फोर बाय टू यानी कि माइनस का ट्वेल्व हो जाएगा। अब आपको पता नेगेटिव वैल्यू आपको लेनी नहीं है, पॉजिटिव वैल्यू लेनी है आपको, हाँ सर। तो we choose only x equals to five. अब इसको कहाँ पुट करना है, यहाँ पुट करना है, यहाँ पर। तो ओ बी तो हो जाएगा फाइव मीटर और O A x plus seven twelve metre. ये लो, एक ये हो गया आपके पास और एक ये हो गया। अब मुझे बताओ क्या समझ में नहीं आया, क्लियर है? If yes, at what distance from the two gate should be pole erected. Pole erected क्या है, ट्वेल्व मीटर की डिस्टेंस पर है एक तो, और एक यहाँ पर जो है पोल्स का डिस्टेंस कितना आ गया आपके पास, यहाँ से एक बार यहाँ से डिस्टेंस हो गया ट्वेल्व और ये हो गया फाइव। आई होप क्लियर हो गया होगा। ये आपका एग्जाम्पल नंबर एट कंप्लीट होता है यहाँ पर।